Akshara Singh के फादर का फूटा है bigg boss makers पर गुस्सा। कहा है कि अक्षरा के साथ हो रहा है bigg boss के घर में गलत। आखिर क्या है ये पूरी खबर, जानते हैं इस वीडियो के अंदर। Hello, this is Lisa Gangwani. आप सभी को बता दें कि अक्षरा सिंह जो है अभी bigg boss के घर के अंदर बंद है और पिछले हफ्ते नॉमिनेटेड भी थी, लेकिन पिछले हफ्ते नॉमिनेशन से ज्यादा उनके कनेक्शन का जो दुख था वो उनको सता रहा था, जिसके बाद pratik ने उनके साथ कनेक्शन तोड़ के neha bhasin के साथ कनेक्शन बना लिया था। और वो यहाँ पर अपने जो संस्कार हैं या जिस तरीके से वो हैं उस चीज को मेंटेन करते हुए यही बोलती हुई नजर आई हैं कि जैसी वो बाहर हैं वैसे ही घर के अंदर रहेंगी, वो कोई मुखौटा नहीं पहन सकती, वो जैसी हैं वैसी ही रहने वाली हैं। जिसके बाद अब उनके फादर इंद्रजीत सिंह उनके सपोर्ट में उतर आए हैं। उन्होंने कहा है कि pratik को ये लगता है कि अक्षरा की शायद उतनी पॉपुलर, पॉपुलैरिटी नहीं है, इसलिए अक्षरा के साथ उनको कनेक्शन में रह के नुकसान हो सकता है। ridhima और करण का जैसे एलिमिनेशन हुआ है तो वैसे उनका भी एलिमिनेशन हो सकता है, लेकिन वो बहुत बड़े बेवकूफ हैं, बहुत ही फुलिश हैं जो उन्होंने इस तरीके की हरकत की है, because Akshara Singh को कितने लोग प्यार करते हैं उसका अंदाजा भी नहीं है pratik को। वहीं बात करें उनके आ, किस तरीके से उनका रवैया रहा है अक्षरा के साथ, उन्होंने कहा कि अक्षरा ने उनके साथ हमेशा साथ दिया है, हमेशा खड़ी रही हैं और अक्षरा ऐसी ही हैं जिसका एक बार साथ देना शुरू कर दिया तो उनके साथ खड़ी रहती हैं और pratik ने अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है अक्षरा को छोड़कर। वहीं वो bigg boss makers के साथ के लिए भी ये बोलते हुए नजर आए हैं कि bigg boss makers का अक्षरा की तरफ रवैया जो है बायस नजर आ रहा है, सब उनको नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और वहीं शमिता और राकेश को क्लियरली bigg boss makers की तरफ से फेवर किया जा रहा है, उसके बारे में कोई भी यहाँ पे दो राय नहीं है। कहीं ना कहीं राकेश और शमिता को पूरे टाइम जो है फुटेज मिलती है और उन दोनों को बहुत ज्यादा अटेंशन मिलता है शो के होस्ट की तरफ से भी तो मेकर्स की तरफ से भी। ऐसे में अक्षरा के फादर का जो ये गुस्सा फूटा है bigg boss makers पर प्लस pratik पर, उसके बारे में आप सभी लोगों का क्या है कहना, जल्दी से लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में। बाकी मैं चैनल के साथ जुड़े रहिए और भी खबरें हैं लगातार ऐसे ही आप तक पहुंचाते रहेंगे।